ओम श्री सायना थाय नम्हा कई बार हम कहते हैं कि बाबा ने हमें ये मांगते रह गए पर अभी तक दियाने मेरी विश पूरी नहीं हुई मैं क्या करूँ कि बाबा सबकी तो सुनते हैं पर मेरी ही नहीं सुनते हैं जब कभी ऐसा लगे न, तो एक बार पीछे जाकर जरूर देखिएगा, कि क्या अभी तक जो आपको बाबा ने दिया है, आप उसकी कदर कर रहे हो, क्या अभी तक जो भगवान ने आपको बक्षा है, क्या आप उसके साथ सही से निभा रहे हो, एक बार जरूर देखना, अग क्योंकि जब माता-पिता के अगर दो बच्चे होते हैं न उन में से जब एक बच्चा माता-पिता का बहुत कहना मानता है उनकी हर बात मानता है उनकी दी हुई चीज की कदर करता है न तो माता-पिता उस बच्चे को देने में कभी कमी नहीं करते देते वो दूसरे बच्चे को भी है जो उनका कहना नहीं मानता लेकिन थोड़ा हाथ खीच कर रखते हैं कि जब उसको उसकी वैल्यू समझ में आएगी तब उसको देना शुरू करेंगे तो जब माता पिता हमारे ले इतना सोचते हैं फिर तो वो भगवान उसने दोरे बनाया है तो वो हमारी कितनी फिकर करता होगा इसलिए हर चीज की कदर करना सिख जाओगे न तो उसको देने में कभी कमी नहीं करता वो आपको बेशुमार देगा एक बार सोचने जरूर और नहीं करते हैं तो आज से हम हर चीज की कदर करेंगे हर रिष्टे की कदर करेंगे भगवान की दी हुई हर चोटी से चोटी चीज की कदर करेंगे मेरा विश्वास है कि वो बेशुमार देगा एक दिन में नहीं, दो दिन में नहीं लेकिन तीसरे दिन जरूर देगा जै साहिनाम, साहिन शुबरात्री